हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं kamlesh bhadana और आपका स्वागत है एक और नए वीडियो में, जिसके अंदर हम बात करेंगे okaya Classiq 150 की, जो एक नॉन आरटीओ व्हीकल है। नॉन आरटीओ का मतलब है कि इसको चलाने के लिए आपको ड्राइविंग लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन दोनों की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको हाई स्पीड और ज़्यादा रेंज वाला इलेक्ट्रिक स्कूटर देखना है तो ओकाया का ये एफ फोर का वीडियो हम ऑलरेडी अपलोडेड कर चुके हैं, आप उसको भी चेकआउट कर सकते हैं। वॉक अराउंड की शुरुआत करते हैं इसकी कीज से। तो भाई कुछ ऐसे डिजाइन की आपको चाबियां मिल जाएंगी। दो चाबियों का सेट है और इसके ऊपर आगे पीछे दोनों तरफ ओकाया का लोगो भी दिया गया है। दो चाबियों के साथ में दो रिमोट के सेट भी मिल जाएंगे, जिनके डिजाइन मैं एक बार दिखा देता हूं। और इसके अंदर आपको कीलेस राइड का ऑप्शन भी मिल जाएगा। पावर बटन जो देख रहे हैं इसको दो बार प्रेस करते हैं तो स्कूटर रेडी टू मूव हो चुका है, स्कूटर ऑन हो चुका है। और नीचे की तरफ देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि हमने अभी तक चाबी नहीं लगाई है। और अनलॉक बटन को दबाने के बाद में स्कूटर वापस से ऑफ हो जाता है। अगर स्पेस की बात करें तो हैंडल के पास में थोड़ा बहुत स्पेस मिल जाएगा। एक हुक दिया गया है जिसके ऊपर आप एक डेढ़ किलो तक वजन टांग सकते हैं। यूएसबी पोर्ट भी दिया गया है जिसके अंदर एक कैप भी मिल जाएगी ताकि पानी या फिर मिट्टी वगैरह इसके अंदर ना जाए। मैक्स लोडिंग कैपेसिटी की बात करें तो वो स्टिकर के ऊपर देख सकते हैं 150 किलोग्राम तक कैरी कर पाएंगे। इसके जस्ट नीचे स्कूटर के चेसिस नंबर भी मिल जाएंगे। फुटबोर्ड को देखें तो फ्लैट दिया गया है और इसके अंदर जो स्पेस है वो काफ़ी ज़्यादा मिल जाएगा। आप यहाँ पर सिलेंडर आराम से रख पाएंगे। सीट के नीचे की तरफ चार्जिंग पोर्ट मिल जाएगा जो कैप के साथ में आता है, ताकि इसके अंदर भी धूल मिट्टी या फिर पानी वगैरह ना जाए वॉशिंग के टाइम पे। अब ये एक नॉन आरटीओ स्कूटर है तो इसके अंदर एक फ़ायदा भी मिलेगा और एक नुकसान भी है। फ़ायदा ये है कि आप इसको बिना ड्राइविंग लाइसेंस के भी चला सकते हैं और नुकसान ये रहेगा कि नॉन आरटीओ व्हीकल के अंदर आपको सब्सिडी नहीं मिलेगी। टर्न इंडिकेटर को देख लें तो वैसे तो इसके अंदर हेलोजन बल्ब है, बट इसकी डिजाइन कुछ ऐसी है कि आपको एलईडी वाली फील मिलने वाली है। कलर ऑप्शन के अंदर जो ग्रीन कलर देख रहे हैं ग्लॉस फिनिश में, इसके अलावा दो तीन कलर और मिल जाएंगे। फ्रंट साइड में आपको पियानो फिनिश दी गई है, ओकाया का लोगो मिल जाएगा और इसी के पास में आपको क्रोम का टचअप भी दिया गया है। अब बात करेंगे इसके हेडलैम्प की, तो यहाँ पर आपको हाई बीम लो बीम के साथ में एलईडी बल्ब मिल जाएगा। डीआरएल्स भी एलईडी के अंदर दिए गए हैं जो काफ़ी अच्छी डिजाइन के अंदर हैं। अब सीधे चलते हैं फ्रंट सस्पेंशन की तरफ, तो यहाँ पर टेलीस्कोपिक शॉक एब्जॉर्बर अवेलेबल है जिसकी वजह से आपका राइडिंग एक्सपीरियंस काफ़ी स्मूथ होने वाला है। फ्रंट में डायमंड कट एलॉय व्हील रिम मिल जाएगी। वहीं पर ब्रेकिंग की बात करें तो दूसरी तरफ चलते हैं तो फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक मिल जाएंगे। वहीं पर टायर साइज की बात कर लें तो ट्यूबलेस टायर मिलेंगे आपको थ्री डैश टेन की साइज में। गाइस ये वीडियो शूट हो रहा है ओकाया के शोरूम जयपुर राजस्थान के अंदर। तो अगर आप जयपुर या जयपुर के आसपास से हैं और ओकाया का इलेक्ट्रिक स्कूटर परचेस करना चाहते हैं तो इनको कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। यहाँ पर कुछ स्टिकर हैं, राउंड शेप के अंदर रिफ्लेक्टर दिए गए हैं। अगर इसकी टॉप स्पीड की बात कर लें तो भाई ये नॉन आरटीओ व्हीकल है तो इसकी टॉप स्पीड होने वाली है 25 किलोमीटर पर आवर के अंदर। रेंज के बारे में बताना चाहूँगा, एक बार चार्ज करने के बाद में 60 से 70 किलोमीटर तक की रेंज ले सकते हैं। स्कूटर का बुकिंग अमाउंट काफ़ी कम है, केवल पच्चीस सौ निन्यानवे रुपये हैं। वहीं पर डाउन पेमेंट भी ज़्यादा नहीं है, पंद्रह हज़ार रुपये के इसका डाउन पेमेंट के साथ में स्कूटर को अपने घर पे ले जा सकते हैं।
ईएमआई भी काफ़ी कम है, 2000 से लेके 2500 तक की पर मंथ की ईएमआई होने वाली है। अब आ जाते हैं सीट की तरफ, तो यहाँ पर आपको कंफर्ट तो अच्छा खासा मिल जाएगा क्योंकि यहाँ पर जो कुशन्स हैं वो काफ़ी सॉफ्ट दिए गए हैं, बट इसकी जो लेंथ है वहाँ पर आपको थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ सकता है। सीट के पीछे की तरफ मेटल की ग्रिप रेल मिल जाएगी जो ब्लैक मैट फिनिश के अंदर है। अब रियर साइड में चलते हैं, उससे पहले एक बार स्विच को ऑन कर लेते हैं ताकि हमें टेल लैंप का पता चल सके कि वहाँ पे सेटअप कैसा है। तो भाई यहाँ पर टेल लैंप और टर्न इंडिकेटर दोनों के अंदर ही हेलोजन बल्ब का सेटअप दिया गया है, बट इसकी जो डिजाइन है वो कुछ ऐसी दी गई है कि आपको लगेगा जैसे इसके अंदर एलईडी लाइट फिट है। पीछे की तरफ नंबर प्लेट लाइट के साथ में नंबर प्लेट लगाने के लिए स्पेस भी दिया गया है, हालांकि इसके अंदर नंबर प्लेट नहीं लगेगी क्योंकि एक नॉन आरटीओ व्हीकल है। तो गाइस अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं इसी तरह की डिटेल्ड वीडियो देखते रहने के लिए। अब बात करते हैं एक और प्लस पॉइंट की जो है लेडीज फुटरेस्ट। जनरली आपने देखा होगा एल्युमिनियम के दिए जाते हैं, बट इस तरह की डिजाइन के साथ में, इस तरह की बिल्ड क्वालिटी के साथ में काफी कम स्कूटर के अंदर देखने को मिलता है। रियर सस्पेंशन के अंदर ड्यूल कोइल शॉक एब्जॉर्बर दिए गए हैं, उसी के पास में आपको मोटर मिल जाएगी। अगर मोटर की बात करें तो वो फिट है रियर टायर व्हील हब के अंदर। 250 वाट की बीएलडीसी मोटर मिलने वाली है आपको यहाँ पर। टायर को भी देख लेते हैं तो जैसे फ्रंट में टायर दिया गया था थ्री डैश टेन का, उसी साइज का टायर आपको रियर साइड में भी मिलने वाला है। पंक्चर वगैरह की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि दोनों ही टायर ट्यूबलेस हैं। कई इलेक्ट्रिक स्कूटर में मैंने देखा है कि मेन स्टैंड के लिए अलग से पैसा देना पड़ता है एसेसरीज के अंदर, बट यहाँ पर साइड स्टैंड और मेन स्टैंड दोनों ही अवेलेबल हैं। इलेक्ट्रिक स्कूटर में सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है Warranty, तो यहाँ पर आपको तीन साल की अनलिमिटेड Warranty मिलेगी जिसके अंदर आपको motor, charger, battery, controller, suspension, wiring ये सब कुछ कवर रहेगा। अब चलते हैं अंडर सीट स्पेस की तरफ, तो अलग से लॉक दिया गया है जिसको आप मेन चाबी से अनलॉक कर सकते हैं। नीचे की तरफ देखेंगे तो आपको एक एमसीबी स्विच मिल जाएगा और एक कवर दिया गया है बैटरी के ऊपर। बैटरी की बात करें तो ये मेटल बॉडी के साथ में है, लिथियम फेरोफॉस्फेट ये बैटरी रहेगी। यहाँ पर एक छोटी स्क्रीन मिल जाएगी और अलग से आपको चार्जिंग पॉइंट भी दिया गया है। अगर इसकी कैपेसिटी की बात कर लें तो 1.4 किलोवाट की बैटरी है और 48 वोल्ट और 30 एम्पीयर के साथ में आएगी। ये बैटरी डिटेचेबल है तो आप इसको बाहर निकाल कर भी चार्ज कर सकते हैं और इसको फुल चार्ज करने के लिए लगभग आपको 4 से 5 घंटे देने होंगे। चारों तरफ से वॉक अराउंड करने के बाद में अब आ जाते हैं इसके हैंडल की तरफ, तो यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड में हाई बीम लो बीम के लिए, इसी के पास में आपको हॉर्न के लिए और टर्न इंडिकेटर के लिए स्विचेस मिल जाएंगे। वहीं पर आ जाते हैं इसके राइट साइड में, तो यहाँ पर हेडलाइट और डीआरएल ऑन ऑफ करने के लिए, इसके पास में पार्किंग के लिए और इसके नीचे की तरफ देखेंगे तो फ्रंट और रिवर्स के लिए अलग से स्विच मिल जाएगा। मोड चेंज करना है तो उसके लिए जो सी बटन दिया गया है यहाँ से आप मोड चेंज कर पाएंगे। अब बात करेंगे इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, तो एक बार स्विच को ऑन कर लेते हैं। तो भाई Classiq 150 प्लस के अंदर फुल्ली डिजिटल डिस्प्ले मिल जाएगी जिसके अंदर आप गाड़ी की स्पीड देख सकते हैं, पार्किंग में है या फिर रनिंग में है वो चेक कर पाएंगे, कौन से मोड में है, ओडोमीटर रीडिंग क्या है और बैटरी के परसेंटेज क्या है, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिल जाएगी। अब इसके लेटेस्ट एक्सशोरूम प्राइस क्या होने वाली है तो वो है seventy four thousand four hundred ninety nine rupees. तो गाइज ये थी आपके लिए डिटेल्ड वीडियो okaya Classiq 150 की। इसके अलावा ओकाया एफ फोर की वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है, आप उसको भी चेकआउट कर सकते हैं, वो काफ़ी अच्छी रेंज के साथ में आता है। इसके अलावा अगर आप ओकाया के अदर इलेक्ट्रिक स्कूटर का वीडियो देखते रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और भी वीडियो जल्दी आने वाली है। तो गाइज मिलते हैं एक नई वीडियो के अंदर। Take care and thanks for watching.